ग्रीन या फिर पिंक? मम्मी इसका क्या मतलब होता है? इन दोनों कलर में से पता चलेगा कि तुम्हारे सोलमेट की सैलरी कितनी है। लेकिन मैंने ग्रीन कलर के बारे में कभी नहीं सुना। अगर ऐसी बात है तो मैं ग्रीन चूज करूंगी। एक मिनट, क्या तुम श्योर हो कि तुम दूसरों की तरह पिंक कलर नहीं चूज करोगी? हाँ, क्योंकि ज्यादातर ग्रीन रिप्रेजेंट करता है पैसों को। तुम्हें पता है रिंकी को ग्रीन कलर मिला जो कि बहुत रेयर है। हाँ, मुझे उससे बहुत जलन हो रही है। क्या तुम्हें पता है कि ग्रीन कलर का मतलब क्या होता है? हाँ, इसका मतलब तुम्हारा सोलमेट इस शहर का सबसे अमीर इंसान है। क्या तुम्हें पता है कि वो इंसान कौन है? नहीं, मैंने आज से पहले उसको कभी नहीं देखा। रिया, क्या तुम्हें पता है, मुझे अभी भी पता चला कि मेरा सोलमेट इस शहर का सबसे अमीर इंसान है। लेकिन मुझे लगा था कि तुम्हारी फैमिली सबसे अमीर है इस शहर में। मुझे भी यही लगा था, लेकिन अब मुझे पता चल गया कि मुझसे भी अमीर अमीर लोग हैं इस शहर में। अगर ऐसी बात है तो तुम्हें मेरे साथ कहीं चलना होगा। कहीं चलना होगा तुम्हारा मतलब क्या है? मैं एक ऐसे इंसान को जानती हूँ जो तुम्हारे सोलमेट के बारे में हमें थोड़ा सा हिंट दे सकती है। बोलो बच्चों, क्या हुआ? मुझे मेरे सोलमेट के बारे में आपसे कुछ पूछना था। तुम्हें तुम्हारा सोलमेट तुम्हारे स्कूल में मिल जाएगा। स्कूल में? लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि उस स्कूल में तो सबसे अमीर लड़की मैं ही हूँ। एक बार उनकी बात तो सुन लो रिंकी, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये गलत हो। ठीक है, मैं तुम्हें प्रूव कर दूंगी कि ये जो बोल रही है वो गलत है। अटेंशन क्लास, आज से ये आपकी क्लास का न्यू स्टूडेंट है। New student? मेरा नाम राहुल है। Nice to meet you all. Rinki, ये देखने में कितना हैंडसम है, है ना? <laughs> उसने बोला कि वो बहुत अमीर है, इसका मतलब वो तुमसे भी ज्यादा अमीर होगा। इसका मतलब राहुल ही मेरा सोलमेट है। देखा, मैंने तुमसे बोला था ना, वो बूढ़ी दादी सच बोल रही थी। अच्छा, अब जल्दी से जाओ और उससे बात करो, इससे पहले कोई और बात कर ले। हाय राहुल, मेरा नाम रिंकी राइट, जो सबको बोलती है कि मैं उसका सोलमेट हूँ। नहीं तो ये सच नहीं है, ये तुमसे किसने बोला? मुझे भी ग्रीन कलर मिला है राहुल की तरह और वो मुझ पे भरोसा करता है। लेकिन सिर्फ एक ही इंसान हो सकता है जिसको ग्रीन कलर मिले। तुम तीनों बात करके क्लास को डिस्टर्ब कर रहे हो। पनिशमेंट के तौर पे तुम लोगों को छुट्टी के बाद रुकना होगा और पूरे क्लास की सफाई करनी होगी। तुम दोनों में से जिसने भी सबसे पहले सफाई कर ली वो मेरा सोलमेट होगा। तो क्या ये हमारा कॉम्पिटिशन है राहुल? हाँ, ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। राहुल, मैंने टीना से पहले सफाई खत्म कर ली। किसने बोला? हम दोनों ने सेम टाइम पे सफाई खत्म किया। क्या? चिंता मत करो, मैंने पहले डिसाइड कर लिया कि तुम दोनों में से मेरा सोलमेट कौन है, और वो है। आपको क्या लगता है कि राहुल किसका नाम लेगा, टीना का या फिर रिंकी का?